हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अगली क्लास के अंदर। ठीक है, पिछली क्लास के अंदर अपन ने क्या पढ़ा था बेटा? अपन ने रेक्टम द्वारा और बाह्य लक्षणों के आधार पर किस प्रकार से अपन गर्भ परीक्षण की पता लगा सकते हैं, या गर्भ भैंस गाभिन है या नहीं है, या अन्य कोई जानवर गाभिन है या नहीं है, वो बाह्य लक्षणों के आधार पर अपन किस प्रकार से पता लगा सकते हैं, वो अपन ने पढ़ा था। अभी अपन क्या कि प्रयोगशाला जांच द्वारा किस प्रकार से गर्भ परीक्षण का पता लगा लेंगे वो विधि पढ़ेंगे। तीसरा टाइप है ये। दो कौन कौन से हो गए थे? पहला रेक्टम द्वारा हो गया था और दूसरा कौन सा हो गया था कि बाह्य लक्षण के आधार पर बाहर से देख के अपन कैसे पता लगा सकते हैं, वो हो गया था कंप्लीट। अब करेंगे प्रयोगशाला जांच द्वारा गर्भ परीक्षण। प्रयोगशाला जांच द्वारा गर्भ परीक्षण, ठीक है। इसमें पहली चीज क्या आती है बेटा? पहली आती है कि अल्ट्रासाउंड और एक्सरे द्वारा। अपना अल्ट्रासाउंड क्या करते हैं, वो भी एक प्रयोगशाला विधि हो गई कि अपन क्या करवाते हैं, जैसे खास करके किसमें करवाते हैं अपन, या तो घोड़ी में करवाते हैं अल्ट्रासाउंड, या कुत्ते में, बिल्ली में, इनमें करवाते हैं, ठीक है। और एक्सरे किसमें करवाते हैं? एक्सरे तो अपन किसी के अंदर भी करवा सकते हैं, किसी के अंदर भी करवा के पता लगा सकते हैं, ठीक है। अरे ये जो अपने क्या बोलते हैं इसको, कुत्ते के अंदर जो कुत्तों को व्यापार करते हैं, उनके बच्चे बेचते हैं, वो क्या करते हैं, वो पहले ही एक्सरे करके पता लगा लेते हैं कि इसमें कितने बच्चे हैं, ठीक है। और वो पहले ही बेच भी देते हैं उनको कि मेरे जानवर के, मेरे कुत्ते के इतने बच्चे होने वाले हैं, तो कौन कौन लेगा, तो वो पहले ही बेच भी देते हैं, ठीक है। तो अपन किस तरीके से पता लगा सकते हैं? पहला तो अल्ट्रासाउंड, जिसको सोनोग्राफी कह देते हैं देसी भाषा में, ठीक है। और दूसरा क्या है? एक्सरे, ठीक है। इन दोनों के द्वारा क्या कर सकते हैं अपन, गर्भ का पता लगा सकते हैं कि वो जानवर प्रेग्नेंट है, गाभिन है या नहीं है, ठीक है। दूसरी विधि में क्या है, अपने दो चीजों को लेते हैं, दो टेस्ट होते हैं अपने, उन दो टेस्टों के बारे में बताएंगे। पहला टेस्ट होता है एजेड टेस्ट। जो पहला टेस्ट हो गया वो है एजेड टेस्ट, ठीक है। और दूसरा टेस्ट क्या हो गया, क्यूबोनी टेस्ट, ठीक है। दूसरा टेस्ट क्या हो गया, क्यूबोनी टेस्ट। अब एजेड के अंदर टेस्ट के अंदर क्या होता है बेटा, ये क्या है, जैविक तरीका है। एजेड टेस्ट क्या है, जैविक तरीका है। पहला पॉइंट इसके अंदर, ये कैसा है, जैविक तरीका है। अब कहोगे गुरुजी जैविक तरीका कैसे हो गया ये, इसको जैविक तरीका क्यों बोला? तो बेटा इसके अंदर क्या करते हैं अपन, रक्त में पीएमएसजी की मात्रा का पता लगाने के लिए क्या करते हैं, ये टेस्ट करते हैं। और पीएमएसजी हार्मोन होता किसके अंदर है बेटा, अब ये तो बताने की जरूरत नहीं है आपको, क्योंकि आपको बता दिया किसके अंदर बेटा, घोड़ी के अंदर होता है। तो घोड़ी के अंदर प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए एजेड टेस्ट करते हैं। इसमें क्या करते हैं अपन, पीएमएसजी हार्मोन का पता लगाते हैं। तो क्या करते हैं, ब्लड लेके और किसके अंदर इंजेक्ट कर देते हैं, खरगोश के अंदर अपन उसको वो इंजेक्शन लगा देते हैं, ठीक है। तो खरगोश के अंदर इंजेक्शन लगा रहे हैं, खरगोश क्या है, एक जीव है, तो ये कैसा तरीका हो गया, जैविक तरीका हो गया। क्यूबोनी टेस्ट है, ये क्या है, रासायनिक तरीका है। इस टेस्ट को कौन सा तरीका है, ये रासायनिक तरीका है। क्यों बेटा, इसके अंदर इस टेस्ट में अपन क्या करते हैं, ईस्ट्रोजन हार्मोन का पेशाब में पता लगाते हैं। तो क्या करते हैं, इसके अंदर एक सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक अम्ल नाम का पदार्थ होता है, रसायन होता है, उस रसायन को मिला के पता लगाते हैं कि अपन ने क्या किया, पेशाब ले लिया और उसके अंदर क्या मिलाया, सल्फ्यूरिक अम्ल मिलाया। अब उस पेशाब के अगर अंदर अगर ईस्ट्रोजन हार्मोन है तो उसका रंग परिवर्तन हो जाएगा, और अगर ईस्ट्रोजन नहीं है तो रंग परिवर्तन नहीं होगा। तो इसके अंदर क्या काम में लिया अपन ने, रसायन काम में लिया, तो ये क्या हो गया, रासायनिक तरीका हो गया। अब बताओ बेटा, कोई कंफ्यूजन नहीं गुरुजी, ठीक है। ए जेड टेस्ट के अंदर अपन क्या करते हैं, रक्त में पीएमएसजी हार्मोन का मिलना ये पता लगाते हैं कि रक्त में पीएमएसजी हार्मोन है या नहीं है। रक्त में पीएमएसजी हार्मोन का मिलना, ठीक है। क्यूबोनी टेस्ट के अंदर अब क्या पता लगाते हैं अपन कि पेशाब के अंदर ईस्ट्रोजन हार्मोन का पता लगाते हैं कि पेशाब में अगर ईस्ट्रोजन हार्मोन है तो मतलब क्या है, जानवर प्रेग्नेंट है। तो पेशाब में ईस्ट्रोजन हार्मोन का पता लगाना, ठीक है। तो एग्जाम में अब पूछ लेंगे, इसमें एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएगा कि पेशाब में ईस्ट्रोजन का पता कौन से टेस्ट के द्वारा किया जाता है, ऑप्शन मिल जाएंगे ए जेड टेस्ट, क्यूबोनी टेस्ट, या निम्न में से कौन सा गर्भ परीक्षण का रासायनिक तरीका है, तो क्या कर दोगे आप, क्यूबोनी टेस्ट। तो ये जो ये लाइनें हैं ना, ये लाइनें एक तरीके से क्वेश्चन ही है कि रक्त में पीएमएसजी हार्मोन का मिलना किस टेस्ट के द्वारा पता लगाएंगे, तो बेटा ए जेड टेस्ट के द्वारा। तो ये क्या है, ये अपने आप में क्वेश्चन ही है, ठीक है। तीसरा क्या हो गया, ये पीएमएसजी हार्मोन कब निकलता है, तो बेटा ये प्रेगनेंसी के 50 से 100 दिन के बीच में निकलता है, ठीक है। तो अगर पीएमएसजी 50 से 100 दिन के बीच में ही उपलब्ध है तो ये टेस्ट भी कब लागू होगा, सिर्फ 50 से 100 दिन का, गर्भावस्था शुरू हो गई उसके 50 से 100 दिन का, तो यह गर्भावस्था के 50 से 100 दिन तक ही लागू होता है। यह गर्भावस्था के 50 से 100 दिन तक ही लागू होता है।
क्योंकि जो ज्यादा मात्रा है निकलता तो क्या है, ये ज्यादा दिन तक निकलाता है, लेकिन ये मेनली 50 से 100 दिन तक होता है ना, उस टाइम पे बहुत ज्यादा मात्रा में निकलता है, तो इजीली क्या होता है वो इस टेस्ट के अंदर पकड़ा जाएगा, ठीक है। और अगर क्यूबोनी टेस्ट ये 150 से 290 दिन तक लागू होता है, क्योंकि 150 से 290 दिन तक अपन इजीली पता लगा लेते हैं कि इसके अंदर ईस्ट्रोजन हार्मोन पेशाब के अंदर आ रहा है। तो यह है गर्भावस्था के 150 से 290 दिन तक लागू होता है। तो एग्जाम में ये भी आ सकता है कि क्यूबोनी टेस्ट कितने समय तक, कितने समय तक या कितने समय पर लागू होता है, तो 150 से 290 दिन तक, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ए जेड टेस्ट और क्यूबोनी टेस्ट। तो अपने क्या हो गए, ये टेस्ट पूरे हो गए। अब इसमें पीएमएसजी का नाम बहुत बार बार में आ रहा है, ठीक है, पीएमएसजी हार्मोन, पीएमएसजी हार्मोन, अरे ठीक है बेटा, तो पीएमएसजी हार्मोन के बारे में आपको एक नोट लिखवा देते हैं। ये पीएमएसजी हार्मोन की समस्या क्या है भाई, क्या चीज क्या है ये, ठीक है। तो इसमें फुल फॉर्म तो आपको पहले बताई हुई है मेरी, ठीक है, दोबारा लिखवा देता हूं चाहे, प्रेग्नेंट मेयर सीरम गोनेडोट्रोपिन, ठीक है। ये क्या है, पीएमएसजी की फुल फॉर्म है। इसको क्या बोलते हैं अपन, ईसीजी भी बोलते हैं बेटा, ठीक है। ईसीजी का क्या मतलब होता है, इक्वाइन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन। तो अब ये इसका स्रोत क्या है, किसके अंदर स्रावित होता है, ये तो आपको पहले पता लग गया होगा, किसके अंदर, घोड़ी के अंदर। गुरुजी ये कैसे पता लगा, तो बेटा क्या आ रहा है ये, मेयर, मेयर किसको बोलते हैं, घोड़ी को बोलते हैं, ठीक है। इक्वाइन, इक्वाइन किसके लिए आता है, ये भी घोड़े के लिए आता है। तो किससे निकलता है, ये घोड़े से निकलता है। अब पूछने इसका स्रोत कि किससे स्रावित हो रहा है, तो बेटा ये क्या है, जो घोड़ी के अंदर है, घोड़ी के प्लेसेंटा में एंडोमेट्रियल कप होते हैं, उनसे स्रावित होता है। जो प्लेसेंटा होता है ना, उसके अंदर एक एंडोमेट्रियल कप नाम की संरचना पाई जाती है, उससे ये हार्मोन स्रावित हो रहा है। तो है तो अगर ये प्लेसेंटा से आदमी ले, ऑप्शन में आपको मिले कि घोड़ी के प्लेसेंटा से, तो भी सही है, और अगर पूछ लें कि प्लेसेंटा न देके एंडोमेट्रियल कप से, तो भी सही है। क्यों, एंडोमेट्रियल कप है ना, वो प्लेसेंटा का ही भाग है बेटा, तो कंफ्यूजन नहीं होना दोनों में से। तो यह है घोड़ी के प्लेसेंटा के एंडोमेट्रियल कप संरचना से। तो अगर ऑप्शन में आपको एंडोमेट्रियल कप मिल जाए तो भी टिक लगा देना, ठीक है। या मिल जाए आपको प्लेसेंटा से, एंडोमेट्रियल कप आपको नहीं मिले तो भी प्लेसेंटा भी मिल जाए तो भी क्या करना आपको, इसको आंसर को टिक लगा देना है। संरचना से स्रावित होता है। और तो गलत तो नहीं कर दोगे, कहाँ से पूछ ले इसका स्रोत पीएमएसजी का, तो गलत तो नहीं कर दोगे। अब अगली बात क्या है कि आपको पहले बताया हुआ ये कि मुख्यतः क्या करता है ये एफएसएच की तरह कार्य करता है, लेकिन एफएसएच और एलएच दोनों की तरह भी कार्य कर सकता है ये। अगर पूछ लेना आपको मुख्यतः पूछे अगर कि पीएमएसजी मुख्यतः किस हार्मोन की तरह काम करता है, तो किसकी तरह बोलना आपको, एफएसएच की तरह। वो बात मैंने आपको पहले बता भी दी थी और अब इसको चाहे लिखवा भी देता हूं आपको। तो यह है किसकी तरह कार्य करता है, एफएसएच व एलएच दोनों की तरह कार्य करता है, दोनों की तरह कार्य करता है, लेकिन मुख्यतः एफएसएच की गतिविधि इसके अंदर ज्यादा पाई जाती है, लेकिन एफएसएच की गतिविधि गतिविधि ज्यादा होती है, ठीक है। काम तो दोनों की तरह करेगा लेकिन एफएसएच की तरह ज्यादा करेगा। अब एफएसएच की तरह ज्यादा कर रहा है तो मतलब कोई ना कोई एफएसएच क्या काम करवाता है बेटा, ये अंडे का उद्दीपन करवाता है, ठीक है। एक अंडे का उद्दीपन करवा रहा है तो अपन ने क्या किया, इसकी तरह काम करने वाले हार्मोन का इंजेक्शन लगा दिया किसी जानवर को, तो वो क्या करवा देगा, नॉर्मल एफएसएच तो स्रावित हो ही रहा है और साथ में अपन एफएसएच की तरह काम करने वाला हार्मोन और लगा दिया, तो ये क्या करेगा, ये खूब सारे अंडों का उद्दीपन करवा देगा, खूब सारे अंडों का विकास करवाना शुरू करवा देगा, जिसको अपन क्या बोलते हैं, सुपर ओव्यूलेशन बोलते हैं बेटा। इसको क्या बोलते हैं, सुपर ओव्यूलेशन के लिए। तो इसका काम क्या हो गया, किसमें काम में लिया अपन ने इसको, सुपर ओव्यूलेशन में। सुपर क्या है, ओव्यूलेशन तो पता चलेगा आपको क्या होता है, और सुपर मतलब कि बहुत ज्यादा। नॉर्मल एक एक हो रहा है अंडा तो उसको क्या बोल दिया अपन ने, ओव्यूलेशन। सुपर मतलब क्या कि बहुत सारी मात्रा में, बहुत संख्या के अंदर, तो उसको क्या बोल दिया अपन ने, सुपर ओव्यूलेशन। तो अगर पूछ ले कि पीएमएसजी हार्मोन का क्या उपयोग है, तो क्या कर दोगे आप, सुपर ओव्यूलेशन, ठीक है। अब अपने जो एक लास्ट चीज बच गई वो लिख लो नोट के अंदर आप, गर्भ परीक्षण की, कि अगर ऊंटनी के अंदर पूछ ले आपको कि ऊंटनी के अंदर आप किस प्रकार से गर्भ परीक्षण करोगे, तो ऊंटनी में एक तो रेक्टल पाल्पेशन द्वारा, ऊंटनी में रेक्टल पाल्पेशन द्वारा, मतलब कि उसकी गुदा मार्ग में हाथ देके, जैसा कि गाय भैंस में अपन करते हैं, द्वारा, एवं कोकिंग ऑफ टेल द्वारा, कोकिंग ऑफ टेल। अब बेटा ये कोकिंग ऑफ टेल होता क्या है, ठीक है, पता कैसे लगेगा कि गुरुजी ये कोकिंग ऑफ टेल वाला साइन दे रही है हमें? तो बेटा ध्यान रखना कि जैसा ही ऊंट है, नर ऊंट मादा के पास आता है तो मादा क्या करती है, अपनी पूंछ को ऊपर उठा लेती है। मतलब जैसे ही ऊंट ऊंटनी के करीब आएगा और ऊंटनी क्या कर लेगी, अपनी पूंछ को ऊपर उठा लेगी, तो ऊंट समझ जाएगा कि इसके साथ छेड़छाड़ नहीं करनी भाई, क्यों, अरे ये तो ज्ञाबिन है। तो बेटा पूंछ को ऊपर उठाना कब, जब नर उसके पास आए मादा के, उसी को क्या बोलते हैं, कोकिंग ऑफ टेल बोल देते हैं कि ऊंट का मादा के संपर्क में आने पर मादा द्वारा पूंछ ऊपर करना, क्या बोल देती है उसको कि नहीं भाई मेरे साथ छेड़छाड़ नहीं, क्यों, मैं तो पहले से ही ज्ञाबिन हूं। तो पूंछ को ऊपर करने को बेटा कोकिंग ऑफ टेल बोल देते हैं। तो ऊंट का मादा के संपर्क में आने पर आने पर मादा द्वारा पूंछ को ऊपर करना, ऊपर करना उसको ज्ञाभिन इंगित करता है या प्रेग्नेंट इंगित करता है। तो जो खूब सारे ऊंट रखते हैं जिनको रेबारी बोलते हैं, ठीक है, तो वो बेटा ऐसे साइन दे के पता लगा लेते हैं कि ये ऊँटनी प्रेग्नेंट है कि नहीं है। उनको डॉक्टर बुलाने की जरूरत बहुत ही कम महसूस होती है। तो बेटा अगर ऊंट के अंदर पूछ ले तो क्या बताना है, पहला तो रेक्टल पाल्पेशन, दूसरा कोकिंग ऑफ टेल, ठीक है। तो ये क्या हो गया, गर्भ परीक्षण की अपनी विधियां सारी पूरी हो गई कि किस किस प्रकार से कौन कौन से जानवर में अपन गर्भ परीक्षण करेंगे, वो सारी बातें आपको बता दी। अगला टॉपिक जो आपके लिए हम लेके आ रहे हैं वो है बेटा अबॉर्शन, या जिसको क्या बोल दिया अपन ने, गर्भपात। तो इसका बारे में हमें आपने हमको हमने पहले भी बता दिया था कि गर्भकाल, ये गर्भपात है कि अबॉर्शन है, ये क्या है कि बेटा गर्भकाल पूरा हुआ उससे पहले ही क्या हुआ, जो वो अंदर बच्चा पल रहा था वो मर गया और शरीर से जानवर ने बाहर फेंक दिया, उसी को क्या बोलते हैं, गर्भपात, क्या बोलते हैं, अबॉर्शन। तो इसकी डेफिनेशन अगर पूछ लें, इसकी लिखा भी लिखाई हुई है आपको, लेकिन अगर आप यहाँ टॉपिक स्टार्ट हो तो यहाँ यहाँ भी लिख लो कि गर्भकाल के पूर्ण होने से पहले मृत भ्रूण का शरीर से बाहर आना, गर्भकाल का पूर्ण होने से पहले मृत भ्रूण का, जिंदा नहीं बेटा, मृत भ्रूण का शरीर से बाहर आना। देखो दो चीजें आपको कंफ्यूज कर सकती हैं बेटा, कि अगर गर्भकाल पूर्ण होने से पहले मृत भ्रूण बाहर आ रहा है तो उसको तो क्या बोल रहे हैं अपन, अबॉर्शन। और अगर गर्भकाल पूरा हो गया उसके बाद मृत भ्रूण बाहर आ रहा है तो उसको अपन ने क्या कहा था, स्टिल बर्थ। ठीक है, तो इन एक दो चीजों में आप कंफ्यूजन मत होना, पूर्ण क्वेश्चन को ढंग से पढ़ना कि क्या कह रही है, पूर्ण होने से पहले मृत भ्रूण का बाहर आना या गर्भकाल पूर्ण होने के बाद मृत भ्रूण का बाहर आना। तो इन चीजों में आप कंफ्यूज नहीं होना है आपको। ठीक है, इसमें अपन क्या क्या कारक होते हैं जो क्या करवा देते हैं, इसमें गर्भपात करवा देंगे। तो बेटा दो कारक होते हैं, एक तो होता है संक्रामक कारक, एक होता है असंक्रामक कारक। अब संक्रामक कारक क्या हो गया गुरुजी? तो बेटा संक्रामक कारक ऐसा होता है कि एक जानवर को कोई रोग हो गया और उस रोग की वजह से क्या हुआ, उस जानवर में गर्भपात हो गया। ठीक है, अब उस रोग के कारण गर्भपात हुआ है ना, तो वो रोग का कुछ भी मटेरियल, चाहे भ्रूण का प्लेसेंटा या और कोई चीज दूसरे जानवर को टच कर गया ना, तो उस दूसरे जानवर के अंदर भी क्या करवा देगा, वो गर्भपात करवा देगा। ठीक है, अगर मान लो वो प्लेसेंटा उस पानी के खेली में या पानी के स्रोत में पड़ गया जहां से पूरे जानवर पानी पीते हैं, तो बेटा क्या होगा, ये संक्रामक कारक है ना ये रोग, तो ये सारे जानवरों के अंदर क्या करवा देगा, गर्भपात करवा देगा। असंक्रामक कारक क्या होते हैं कि जो दूसरे जानवरों के अंदर गर्भपात नहीं करवा पाते। ठीक है, जिसके अंदर उस रोग की कमी है या जिसके अंदर वो रोग है, सिर्फ उसी के अंदर गर्भपात करवाएंगे, वो दूसरे के अंदर गर्भपात नहीं करवाएंगे, तो उसको वो कौन सा हो गया, असंक्रामक, कि नहीं फैलने वाला। तो पहला कौन सा हो गया बेटा, पहला कारक क्या हो गया, संक्रामक, कि ये तो फैलता है बेटा, ये तो एक के हो गया तो दूसरे के भी कर देगा ये, जिसको क्या बोल देते हैं, इन्फेक्शियस कोजेज। ठीक है, संक्रामक कारक क्या, उसको क्या बोल दिया, इन्फेक्शियस कोजेज। अब बेटा ये किस किस की वजह से हो सकता है, ये हो सकता है कि जीवाणु की वजह से हो सकता है, या कोई प्रोटोजोआ की वजह से हो सकता है, या कोई विषाणु या वायरस की वजह से भी हो सकता है। तो कौन कौन से जीवाणु से होने वाले रोग हैं जिनकी वजह से गर्भपात होता है, तो वो आपको एक साथ बता देता हूं मैं। कौन सा हो गया पहला, जीवाणु जनित रोग। ऐसे जीवाणु जनित रोग, जीवाणु क्या है बेटा, बैक्टीरिया। कि बैक्टीरिया से कौन कौन से ऐसे रोग हैं जिनमें क्या हो जाएगा, अगर वो रोग जानवर को हो गए तो गर्भपात हो जाएगा। तो बेटा ब्रूसेलोसिस। ठीक है, पहला कौन सा है, पहला जीवाणु जनित रोग कौन सा है, ब्रूसेलोसिस।
अरे बेटा इसके कारण ये फील्ड में बहुत मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो एक कारण तो क्या हो गया, ब्रुसेलोसिस। अगला कौन सा हो गया, ट्यूबरकुलोसिस, जिसको क्या बोलते हैं, टीबी। अपने टीबी आदमियों के अंदर ही नहीं होती बेटा, टीबी जानवरों में भी होती है, ठीक है। और वो टीबी अगर जानवर को हो गई तो वो क्या करवा देगी, उसके अंदर गर्भपात करवा देगी। तो दूसरा रोग कौन सा हो गया, ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरक्यूलोसिस, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, ट्यूबरकुलोसिस। ये हो गया यहां तक। तीसरा बताएंगे क्या है, लिस्टीरियोसिस, ठीक है। तीसरा जीवाणु जनित रोग कौन सा है बेटा, लिस्टीरियोसिस, जो क्या करवा देगा, गर्भपात करवा देगा, लिस्टीरियोसिस। तीसरा क्या हो गया, लिस्टीरियोसिस। और चौथा क्या हो गया बेटा, लेप्टोस्पायरोसिस, जो क्या करवा देगा, गर्भपात करवा देगा। क्या है, लेप्टोस्पायरोसिस। अरे बेटा आपने अगर ये तो मेडिसिन में पढ़ लिया होगा कि किस किस के वजह से कौन कौन सा रोग होता है, नहीं तो आपको एक बार मैं यहाँ भी बता देता हूँ, ठीक है। तुम कहोगे गुरुजी बताया नहीं ये रोग हो किसकी वजह से रहा है, तो बेटा ब्रुसेलोसिस है ना, वो ब्रुसेला की वजह से होता है। अब ब्रुसेला में अलग अलग होते हैं कि Brucella abortus, Brucella canis, Brucella suis, ठीक है। लेकिन वो रोग कौन सा है, ब्रुसेलोसिस, ब्रुसेला के कारण। तो देखो ब्रुसेला, ब्रुसेला कोई ज्यादा याद रखने की जरूरत नहीं है। ट्यूबरकुलोसिस ये होता है माइकोबैक्टीरियम, एक माइकोबैक्टीरियम नाम का बैक्टीरिया होता है, जीवाणु होता है, ठीक है। वो क्या कर देता है, ट्यूबरकुलोसिस रोग करता है। तो उसकी वजह से क्या होगा, गर्भपात हो जाएगा। तीसरा क्या है, लिस्टीरियोसिस, तो नाम से पता लग रहा है लिस्टीरिया। लिस्टीरियोसिस किससे होगा, लिस्टीरिया से। लेप्टोस्पायरोसिस किससे होगा, लेप्टोस्पायरा से। तो ये क्या है, जीवाणु जनित रोग है। अब प्रोटोजोआ जनित रोग कौन कौन से हैं कि जो प्रोटोजोआ की वजह से होंगे। अभी तो अपन ने क्या पढ़ाया, पहला तो जीवाणु जनित, अब क्या पढ़ेंगे, प्रोटोजोआ जनित रोग। प्रोटोजोआ जनित रोग कि प्रोटोजोआ से, से कौन कौन से रोग होंगे जिनसे क्या हो जाएगा, अबॉर्शन हो जाएगा। तो ट्राइकोमोनियसिस रोग है बेटा, आपने सुना होगा, जिसका नाम कहते हैं, जिसको सर्रा भी कह देते हैं। क्या कहते हैं, सर्रा। और क्या बोल दिया अपन ने, ट्राइकोमोनियसिस।
ट्राइकोमोनिएसिस, जिसको अपन ने क्या कह सकते हैं, जिसको अरे क्या कह देते हैं, सर्रा कह देते हैं गांव में। किसको, तो क्या हो गया, सर्रा हो गया। तो सर्रा किसकी वजह से होता है, ट्राइकोमोनियास, ट्राइकोमोनास की वजह से, ट्राइकोमोनास इवानसई। देखो अब उसका कारक आपको याद रखने की जरूरत थोड़ी है, क्योंकि ट्राइकोमोनियासिस इसकी वजह से हो रहा है, ट्राइकोमोनास। बताओ कंफ्यूजन खत्म, ठीक है। ये क्या हो गया, प्रोटोजोआ से हो गया। अब बच गया क्या, विषाणु। कि विषाणु से कौन कौन से होते हैं, विषाणु जनित रोग कौन कौन से रोग हैं विषाणु से होने वाले, जिनसे क्या होगा, अबॉर्शन हो जाएगा। तो बेटा पहला है इक्वाइन हर्पीज वायरस। अब नाम से पता लग रहा है इक्वाइन, पहला क्या आ रहा है, किसके अंदर करेगा ये, इक्वाइन के अंदर करेगा। इक्वाइन किसको बोलते हैं, अरे जो घोड़ी है उसको इक्वाइन ही बोलते हैं, जो घोड़ा घोड़ी हो गए ना, ये सारे इक्वाइन के अंदर ही आते हैं। तो पहला कौन सा हो गया, इक्वाइन हर्पीज वायरस, जो क्या कर देगा, अबॉर्शन करवा देगा। अब इसमें तो देखो याद रखने की जरूरत नहीं है किसके अंदर करवाएगा, इक्वाइन मतलब घोड़ा घोड़ी, ठीक है। अगला क्या है, इन्फेक्शियस बोवाइन राइनोट्रेकियाइटिस। दूसरा क्या है, इन्फेक्शियस बोवाइन राइनोट्रेकियाइटिस। क्या आ रहा है, बोवाइन, तो ये बोवाइन के अंदर करवा देता है, गाय भैंस के अंदर, ठीक है। क्या आ रहा है, इन्फेक्शियस बोवाइन राइनोट्रेकियाइटिस, ये भी किससे होने वाला है, वायरस से ही होता है, ठीक है। तीसरा क्या है, एपिजूटिक अबॉर्शन, ये भी वायरस के कारण ही होता है, एपिजूटिक अबॉर्शन। तो बेटा सीधे सीधे एग्जाम में ये सिर्फ आ जाएंगे क्वेश्चन कि निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित रोग नहीं है, नहीं है आ जाएगा, उसमें ऑप्शन दे देंगे आपको कि ब्रुसेलोसिस जीवाणु जनित है, ट्यूबरक्लोसिस, लिस्टीरियोसिस, और चौथा क्या दे देंगे आपको, इक्वाइन हर्पीज वायरस। तो निम्न में से कौन सा जीवाणु जनित नहीं है, तो तीन तो जीवाणु जनित हो गए, इक्वाइन हर्पीज वायरस, या ये जो वायरस वाले हैं वो किसकी वजह से हो रहे हैं, वायरस की वजह से हो रहे हैं। तो ये भी ध्यान रखना है, सीधे सीधे आपको एग्जाम में ऐसे ही पूछ लेंगे, ठीक है। जैसे मान लो इसके अंदर मान लो आप पीछे वाला क्वेश्चन दिखा देता हूं आपको कि जीवाणु जनित रोग नहीं है, तो उसमें आपको ये तीन तो नाम दे दिया इसमें से होने वाले, और चौथा दे दिया किसी वायरस का नाम, तो आपको वो वायरस वाला टिक लगाना है, ठीक है। तो ऐसे सीधे सीधे भी आपके ऑप्शन आ जाएंगे, या पूछ लेंगे कि निम्न में से कौन से रोग जीवाणु से होने वाले होते हैं, या निम्न में से कौन से रोग जो गर्भपात करवाते हैं विषाणु से होने वाले हैं। तो उसमें आपको ऑप्शन दे देंगे कि equine herpes virus, epizootic abortion है, या बोवाइन वायरल डायरिया। चौथा भी कौन सा है? बोवाइन वायरल डायरिया, जिसको बेटा क्या बोल देते हैं, बीवीडी बोलते हैं। ये ऑप्शन दे देंगे, लास्ट में देंगे सभी। तो आपको क्या करना है, ये सारे याद भी रखने हैं आपको कि कौन कौन से रोग जीवाणु की वजह से होते हैं, कौन कौन से विषाणु की वजह से होते हैं, या कौन कौन से वजह आपके प्रोटोजोआ की वजह से हो सकते हैं। तो ये आपको सीधे सीधे आपको एग्जाम में दे देंगे, ठीक है, कि भाई कौन कौन से किस किस की वजह से हो रहे हैं, तो आपको गलत नहीं कर देना भाई, ठीक है। अब दूसरा क्या हो रहा है अपना, दूसरा कारक कौन सा अपना, असंक्रामक। ये क्या था, संक्रामक। दूसरा कारक क्या हो गया, असंक्रामक। असंक्रामक कारक, जो अगर जिस जानवर के अंदर असंक्रामक कारक की वजह से प्रॉब्लम हुई है वो दूसरे जानवर के अंदर नहीं फैलेगी। असंक्रामक मतलब कि नहीं फैलेगी दूसरे के अंदर, संक्रामक मतलब कि फैलने वाली, ठीक है। तो इसके अंदर कौन कौन सी हो सकती है भाई, असंक्रामक कारक कौन कौन से हैं जो क्या करवा देंगे, अबॉर्शन करवा देंगे। तो पहला तो क्या है, हार्मोन जनित कारक हो गए, हार्मोन कारक हो गए पहले तो। अब हार्मोन कारक में क्या क्या हो गया बेटा, हार्मोन कौन कौन से हार्मोन जिम्मेदार हैं गर्भावस्था के लिए, कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, आप सबको पता है, प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन जिम्मेदार है। तो बेटा अगर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कम हो गया तो क्या होगा, गर्भपात हो जाएगा। क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन तो बहुत ज़्यादा जरूरी है प्रेगनेंसी को बनाए रखने के लिए, ठीक है, तभी तो उसको गर्भावस्था हार्मोन बोलते हैं। तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन अगर कम हो गया तो क्या होगा, क्या हो जाएगा, गर्भपात हो जाएगा। या ईस्ट्रोजन हार्मोन बढ़ गया, तो मैंने क्या कब कहा था कि प्रसव के समय बढ़ता है ईस्ट्रोजन हार्मोन, अगर प्रसव से पहले ही बढ़ गया ना तो मैंने क्या करा, गर्भाशय में संकुचन करवा देगा ये, और संकुचन करवा के क्या करवा देगा, अबॉर्शन करवा देगा। तो क्या हो गया कि ईस्ट्रोजन का बढ़ना और प्रोजेस्ट्रॉन का घटना, कौन कौन से कारक हो गए, एस्ट्रोजन का बढ़ना, जो एस्ट्रोजन हार्मोन है वो बढ़ जाए, या फिर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन घट जाए, हार्मोन का घटना। अरे मैंने बताया था ना आपको कि गर्मियों के अंदर क्या होते हैं, जो पाँच छः महीने की प्रेग्नेंट गाय भैंस क्या करती है, पीछे से म्यूकस श्लेष्मा देने लग जाती है। तो अपन क्या करते हैं, उसके ठंड का टीका लगवाते हैं। क्यों वो श्लेष्मा क्यों देने लग जाती है, क्योंकि बेटा प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कम हो जाता है ना उसके अंदर, जानवर के अंदर। तो क्या होता है, वो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन कम हो गया तो उसके श्लेष्मा बाहर आने लग जाता है, ठीक है। अगर उस टाइम गर्भ अपन ने उसको प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन यानी ठंड का टीका नहीं लगाया तो क्या हो जाएगा, गर्भपात हो जाएगा, ठीक है। तो हार्मोन जनित कारक कौन कौन से हो गए, एस्ट्रोजन का बढ़ना और प्रोजेस्ट्रॉन का घटना। दूसरे क्या कारक हो गए, हार्मोन जनित कारक हो गया। दूसरा आहार से संबंधित कारक, दूसरा क्या हो गया, आहार से संबंधित कारक। देखो बेटा, कोई भी प्रेगनेंसी को मेंटेन रखने के लिए सभी पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है, ठीक है। अगर मान लो तुमने सही से तुम उस गाय भैंस को चराई नहीं रहे हो, सही से उसको खाना दाना ही नहीं दे रहे हो, ठीक है, तो क्या होगा, उस भ्रूण को सही तरीके से पोषण नहीं मिल पाएगा। भाई माँ को पोषण नहीं मिलेगा तो भ्रूण को भी पोषण नहीं मिलेगा सही ढंग से, और क्या हो जाएगा, गर्भपात हो जाएगा। तो किस किस कंडीशन में हो गया, किस किस अवस्था के अंदर हो जाएगा, कुपोषण के अंदर, तो ये आहार से संबंधित हो गया। अगर उसको सभी प्रकार के पोषक तत्व सही मात्रा में नहीं मिल रहे तो क्या होगा, भ्रूण की वृद्धि नहीं होगी, भ्रूण मर जाएगा। या अकाल पड़ रहा है, ठीक है, अकाल पड़ रहा है तो उसको सही जो गाभिन जानवर है उसको सही खाना दाना नहीं मिल पाएगा, तो क्या होगा, उसका अबॉर्शन हो जाएगा। या फिर चारे की कमी हो जाए, चारे की कमी हो जाए और अगर सही से अपन उसको चारा नहीं खिला पा रहे हैं तो भी क्या हो जाएगा, उसके अंदर अबॉर्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये सारे क्या हो गए, आहार से संबंधित कारक हो गए, असंक्रामक कारक हो गए, ठीक है। अब ये कारक हो गए संक्रामक असंक्रामक पूरे। अब लिख लो एक नोट, और नोट में क्या लिखाएंगे आपको, डिफरेंस लिखाएंगे किसके इसके अंदर, एक तो ट्राइकोमोनास फीटस के अंदर और एक कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। एक तो है ट्राइकोमोनास फीटस, बेटा इनके बारे में पूछ लेते हैं, ट्राइकोमोनास फीटस, और दूसरा क्या है, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। इन दोनों के अंदर अपन क्या क्या अंतर है वो पढ़ेंगे। तो बेटा ये दोनों ही बीमारियां हैं ना, पहली तो खास बात क्या है इनके अंदर, ये दोनों बीमारियां समागम से फैलती हैं, ठीक है। जब अपन सांड को गाय के ऊपर चढ़ाएंगे ईस्ट्रस के दौरान, तो क्या होगी, वो सांड से किसके अंदर फैल जाएगी, गाय के अंदर फैल जाएगी, अगर वो सांड को है तो। तो किससे फैल रही है, पहले तो ये समागम से होती है। कौन सी, ट्राइकोमोनास फीटस। किसके कारण जा रहा है, समागम के कारण। कैम्पाइलोबैक्टर फीटस किसके द्वारा जाता है, ये भी समागम के द्वारा ही जाता है, द्वारा फैलता है। अब कह रहे हो गुरुजी आप तो लिखा तो रहे थे इनमें क्या अंतर, कि क्या क्या इसमें दोनों में फर्क है, लेकिन आपने तो सेम ही बात लिख दी दोनों साइड। बेटा ये बात तो सेम है, लेकिन अगली बात है वो अलग अलग है। तो इसमें एक क्वेश्चन तो ऐसे ही आ सकता है कि समागम से फैलने वाले जी मतलब कारक कौन कौन से हैं, ठीक है, कौन कौन से कारक समागम की वजह से फैलते हैं। तो कौन कौन से हो गए, ट्राइकोमोनास फीटस और कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। और तीसरा ऑप्शन में क्या मिल जाएगा आपको, ए और बी दोनों। तो आपको क्या कर देना है, ए और बी दोनों सही कर देना है। अब इन दोनों में अंतर क्या है बेटा, ये अंतर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेटा पायोमेट्रा हो जाता है किसके अंदर, ट्राइकोमोनास फीटस की वजह से पायोमेट्रा हो जाता है। पायोमेट्रा गुरुजी आपने बताया था पहले ही कि गर्भाशय में मवाद का पड़ जाना, तो वो हो जाता है पायोमेट्रा किसके अंदर, ट्राइकोमोनास फीटस के अंदर। अब पायोमेट्रा कैसा होता है दिखने में, अब पायोमेट्रा तो और किसी रोग की वजह से भी हो सकता है, लेकिन अपने को पता कैसे लगेगा कि वो ट्राइकोमोनास फीटस की वजह से ही हुआ है। तो बेटा पोटेटो सूप जैसा, आप उसको देखोगे ना तो पोटेटो सूप के जैसा दिखेगा वो। तो इसके अंदर क्या होता है, पायोमेट्रा, ठीक है, पायोमेट्रा क्या, गर्भाशय में मवाद पड़ना, ठीक है। और कैसी मवाद, कि पोटेटो सूप जैसी, सूप जैसी मवाद पड़ना, किसमें, गर्भाशय में, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इसका स्पेसिफिक लक्षण हो गया, ठीक है। किसकी वजह से पड़ेगी, पोटेटो सूप जैसी मवाद, सिर्फ इसी कारण पड़ेगी, ट्राइकोमोनास फीटस के कारण। अब ये क्या करवाएगा, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस, तो ये बेटा पूरी भेड़ के अंदर क्या करवा देता है, अबॉर्शन स्ट्रॉम करवाता है। अब अबॉर्शन स्ट्रॉम क्या होता है गुरुजी ये तो बताओ, भेड़ में अबॉर्शन स्ट्रॉम करवाता है। अब बेटा अबॉर्शन स्ट्रॉम क्या हो गया कि अगर मान लो एक बाड़े के अंदर 50 भेड़ हैं और उसमें 25 क्या है, गैबिन है, तो बेटा अगर ये रोग एक भी भेड़ को हो गया उस बाड़े के अंदर, तो वो 25 की 25 भेड़ जो गैबिन थी उन सब के अंदर अबॉर्शन करवा देगा, ठीक है। तो उसी को क्या बोल देते हैं, अबॉर्शन स्ट्रोम। अबॉर्शन स्ट्रोम क्या होता है एक तरीके से कि बाढ़, ठीक है, जितने भी उस बाड़े के अंदर गैबिन है, जितने भी उस बाड़े के अंदर गैबिन जो भेड़ है वो सारी क्या कर देंगी, सबके अंदर गर्भपात हो जाएगा, उसी को क्या बोलते हैं, अबॉर्शन स्ट्रोम। तो बेटा ये कैम्पाइलोबैक्टर फीटस अगर एक भेड़ को हो गया तो ये क्या करवा देगा, सभी से क्या करवा देगा, गर्भपात करवा देगा, ठीक है। तो ये इन दोनों के अंदर डिफरेंस हो गया। क्या क्या क्वेश्चन बनने थे वो आपको मैंने बता दिए। अब अगला, ठीक है, कि गर्भपात के मुख्य संक्रामक कारक कौन कौन से जानवर के अंदर गर्भपात किस किस की वजह से मुख्य रूप से होता है, गर्भपात के मुख्य कारक, ठीक है, किस किस जानवर के अंदर गर्भपात किस किस की वजह से मुख्य रूप से होता है, तो बेटा पहले पढ़ेंगे अपन गाय और भैंस के अंदर, और ये इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। इसके अंदर सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ लेंगे, क्वेश्चन इधर लिख रहा हूं, आंसर इधर लिख रहा हूं। कैसे कि एग्जाम में सीधा आ जाएगा कि गाय में गर्भपात का मुख्य कारक है, है मुख्य कारक क्या है बेटा, तो इसके अंदर ब्रुसेला अबोर्टस। ये क्या है, एक बैक्टीरिया है बेटा, ब्रुसेला अबोर्टस। तो मैंने क्या कहा था, देखो ब्रुसेलोसिस, मैंने कहा था ना पीछे कि ब्रुसेलोसिस किसकी वजह से होता है, ब्रुसेला की वजह से होता है। तो बेटा ब्रुसेला अबोर्टस है ना, वो गाय भैंस के अंदर है ना, हो गया तो ये क्या करवा देगा, इसके अंदर अबॉर्शन करवा देगा। तो और भी कारक हैं जो अबॉर्शन करवाएंगे, लेकिन जो मुख्य रूप से करवाएगा, देखो मुख्य कारक तो क्या है, ब्रुसेला अबोर्टस। अब दूसरा घोड़ी के अंदर, घोड़ी के अंदर आ जाए एग्जाम में, घोड़ी के अंदर गर्भपात का मुख्य कारक क्या है, तो बताया था बेटा इक्वाइन हर्पीज वायरस। ये क्या है, देखो इसमें तो याद करने की जरूरत ही नहीं है, इक्वाइन आ गया ना, पहले बताया था मैंने, मतलब क्या है, ये घोड़े से घोड़ी से संबंधित है, इक्वाइन हर्पीज वायरस। बेटा ये हो गया तो ये घोड़ी के अंदर जो बच्चा पल रहा है उसको मार के शरीर से बाहर निकाल देगा, उसको जान को, उसका हत्यारा बन जाएगा, उसकी जान ले लेगा, ठीक है। भेड़ और बकरी के अंदर अगर पूछें, भेड़ और बकरी के अंदर, तो बेटा अभी क्या बताया था, भेड़ में कौन करवाता है, अबॉर्शन स्ट्रॉम करवा देता है। तो अबॉर्शन स्ट्रॉम करवा देता है मतलब कोई तगड़ा ही है, और वो अबॉर्शन स्ट्रॉम कौन करवा रहा था बताओ, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस करवा रहा था, अभी पिछली स्लाइड में पढ़ाया था आपको, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस करवा रहा था। तो भेड़ और बकरी के अंदर मुख्य कारक भी कौन सा हो गया, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस ही है बेटा, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। अरे पीछे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी अभी तो बताया था आपको, अबॉर्शन स्ट्रॉम भेड़ के अंदर, मतलब पूरी भेड़ को एक साथ क्या करवा देता है, अगर एक के भी हो गया ना तो सारी भेड़ों का गर्भपात करवा देगा। तो वही तो है ये कैम्पाइलोबैक्टर फीटस भेड़ और बकरी के अंदर। इसको क्या बोल देते हैं अपन, इसको विब्रियोसिस भी बोल देते हैं। तो बेटा कंफ्यूज मत हो जाना एग्जाम में कि एग्जाम में आंसर के अंदर विब्रियोसिस दे रखा हो या कैम्पाइलोबैक्टीरियोसिस दे रखा हो, तो कहा गुरुजी ने तो कैम्पाइलोबैक्टीरिया पढ़ाया था, विब्रियोसिस भी होता है बेटा, और ये ऑप्शन में विब्रियोसिस भी मिल सकता है कैम्पाइलोबैक्टीरिया की तरह, तो कंफ्यूज आपको नहीं होना है, ठीक है। चौथा क्या हो गया, ऊँटनी के अंदर मुख्य रूप से गर्भपात कौन सा कारक करवाता है, तो बेटा जो ट्राइको जो ट्रिपेनोसोमा इवानसाई है, जो ट्रिपेनोसोमियासिस करवा रहा था, और जिसको अपन गांव में क्या बोल देते हैं, सर्रा, ऊँटनी के अंदर इसको तीबरसा भी कह देते हैं, यही कारक है। तो क्या हो गया, ट्रिपेनोसोमा इवांसई, जिसको क्या कह देते हैं नॉर्मल भाषा में अपने गांव में क्या कहते हैं बेटा, सर्रा बोल देते हैं जिसको। तो ये सर्रा अगर हो जाता है ना ऊँटनी के अंदर और वो ऊँटनी गाभिन है तो बेटा उस बच्चे को छोड़ेगा नहीं है, तो मार के छोड़ेगा उसको, क्या करवा देगा, उसका गर्भपात करवा देगा। अब अगला सुअरी, कि सुअरी के अंदर ऐसा कौन सा कारक है बेटा जो मुख्य रूप से अगर वो हो गया तो फिर तो वो गर्भ कर, गर्भपात करवा के ही मानेगा। तो बेटा उसका नाम है लेप्टोस्पायरा। ये क्या है? अरे पीछे बताया था मेरे लाडलो, वो क्या है, एक बैक्टीरिया जीवाणु से होने वाला रोग है लेप्टोस्पायरा, जिसकी वजह से क्या होता है, लेप्टोस्पायरोसिस। और अभी थोड़ी देर पहले तो बताया ही था, ठीक है। और आखिरी जो बच गया वो क्या है, कुतिया। कि कुतिया के अंदर मुख्य रूप से गर्भपात कौन करवा देगा? कुतिया के अंदर मुख्य रूप से ब्रुसेला कैनिस करवा देगा। देखो ये भी ब्रुसेला के कारण ही होता है, लेकिन कुतिया के अंदर कौन करवाता है, ब्रुसेला कैनिस करवाता है। और भैंस के अंदर, गाय भैंस के अंदर कौन करवा रहा है, ब्रुसेला अबोटस करवाता है। तो सिर्फ तुम ब्रुसेला ब्रुसेला याद मत कर लेना बेटा। कैनिस, कैनिस किसको बोलते हैं, देखो नाम में लिखा है कैनिस, कुत्ते को बोलते हैं बेटा कैनिस, ठीक है। तो ब्रुसेला कैनिस तो हो ही याद हो गया, और अबोटस किसका, दूसरा बच गया वो किसका, गाय का और भैंस का, ठीक है। तो ये क्या हो गया, मुख्य रूप से कौन कौन से कारक जिम्मेदार होते हैं, ठीक है, वो सारे कारक हो गए। अब अपन बताएंगे कि विभिन्न कारकों से गर्भपात का समय, कि किस किस समय पर कौन कौन से कारक गर्भपात करवाएंगे। ऐसे नहीं है कि एक महीने पर कोई कारक क्या हो गया, उसको इन्फेक्शन हो गया और उसी महीने करवा देगा, नहीं बेटा। हर एक वायरस हो चाहे जीवाणु हो, है, उन सब का एक फिक्स टाइम होता है कि वो उसी टाइम पे क्या करवाते हैं, गर्भपात करवाते हैं। तो विभिन्न कारकों का, कारकों के गर्भपात का समय, यह भी इंपॉर्टेंट है भाई। विभिन्न कारकों के गर्भपात का समय। तो बेटा अपन ने क्या किया है, अपन ने पूरा जो गर्भकाल है ना उसको तीन भागों में डिवाइड कर दिया, ठीक है। जैसे मान लो गाय का कितना है, नौ माह है, तो हमने क्या किया, जो शुरू के तीन माह है उनको क्या कर दिया, फर्स्ट ट्राइमेस्टर बोल दिया। जो बीच के तीन से छह माह है उनको क्या बोल दिया, सेकंड ट्राइमेस्टर। और जो छह से नौ माह है उसको अपन ने क्या बोल दिया, थर्ड ट्राइमेस्टर, ठीक है। तो चाहे कोई सा भी जानवर हो उसका जितना भी गर्भकाल है, जैसे भैंस का गर्भकाल कितना है, दस माह है, तो उसको भी अपन ने तीन भागों में डिवाइड कर दिया, तीन भागों में विभाजित कर दिया, फर्स्ट ट्राइमेस्टर, सेकंड ट्राइमेस्टर और थर्ड ट्राइमेस्टर, ठीक है। तो उसमें पहला क्या है, उसी के आधार पर आपको बताएंगे कि गर्भपात का कारक क्या है और गर्भपात का समय क्या है। गर्भपात का कारक और गर्भपात का समय, ठीक है। उसमें पहला कौन सा है? ट्राइकोमोनास फीटस। पहला जो कारक है वो कौन सा है? ट्राइकोमोनास फीटस। तो बेटा ये क्या करवाता है, गर्भपात कब करवाएगा? ये फर्स्ट ट्राइमेस्टर में गर्भपात करवाएगा। मैंने क्या कहा था, अपने अपने पूरे गर्भकाल को तीन भागों में विभाजित कर लिया। तो जो पहला भाग है इस शुरू के, जैसे मान लो अगर गाय की बात करें कि नौ महीने है ना, तो पहला भाग कितने महीने का हो गया? तीन महीने का हो गया, तो शुरू के तीन महीने का। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में क्या करवा देगा? गर्भपात करवाएगा। सेकंड ट्राइमेस्टर में नहीं करवाएगा, ये थर्ड ट्राइमेस्टर में भी नहीं करवाएगा। ये सिर्फ कब करवाता है? फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही करवाएगा, फर्स्ट ट्राइमेस्टर में। तो बेटा ये इंपॉर्टेंट, तुम ऐसे मत सोच लेना कि रोग तो है ही जी, ये रोग तो कर ही रहा है, अरे तो रोग ही है तो फिर कभी भी करवा देगा ये, तो इसकी मर्जी है। नहीं बेटा, इतनी भी मर्जी नहीं है, ये गर्भपात तो करवा देगा ये, लेकिन इसकी इतनी भी मर्जी है कि कभी भी करवा दे। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर या ऑप्शन में बेटा आपको एक चीज और मिल सकती है कि दो से चार माह, दो से चार माह भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है कि ट्राइकोमोनास फीटस कब गर्भपात करवाता है। तो आपको हो सकता है कि फर्स्ट ट्राइमेस्टर नहीं मिले, क्या मिले, दो से चार माह मिले, या हो सकता है दोनों मिले। तो आपको क्या करना है, अगर ऑप्शन मिल जाए ना, A option first trimester, B option दो से चार माह, सी ऑप्शन ए और बी दोनों, तो बेटा सोचना भी नहीं है, ए और बी दोनों टिक लगा देना है आपको, ठीक है। दूसरा क्या है? कैम्पाइलोबैक्टर फीटस, कैम्पाइलोबैक्टर फीटस। अरे बेटा जैसे ही मैं लिखूं कैम्पाइलोबैक्टर, वैसे आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि पीछे क्या क्या लिखवाया सर ने। अबॉर्शन स्ट्रॉम भेड़ के अंदर, याद है ना, ये यही करवाता है। तो ये कब करवाएगा अबॉर्शन? ये सेकंड ट्राइमेस्टर में करवाता है। कि अपन ने गर्भकाल को तीन भागों में बांटा था तो दूसरा भाग है ना उसमें करवाएगा ये। किसमें करवाएगा ये? सेकंड ट्राइमेस्टर में करवाएगा। अब तीसरा कौन सा बच गया अपना? तीसरा कौन सा? जो जीवाणु जनित जितने भी रोग थे बेटा, तीसरे को याद रखने की जरूरत नहीं है आपको। जीवाणु जनित जितने भी रोग है ना वो क्या करवाएगा? थर्ड ट्राइमेस्टर में करवाएगा। अब जीवाणु जनित रोग कौन कौन से हैं वो तो आपने पीछे पढ़ लिए। कौन कौन से थे बेटा? पहला तो क्या था? ब्रूसेला, जो क्या करवा रहा था? ब्रूसेलोसिस करवा रहा था। दूसरा क्या था? माइकोबैक्टीरियम, माइकोबैक्टीरियम ये क्या करवा रहा था? टीबी, ट्यूबरकुलोसिस करवा रहा था, ठीक है। तीसरा क्या है? लेप्टोस्पायरा, जो क्या करवा रहा था? लेप्टोस्पायरोसिस करवा रहा था। और चौथा क्या हो गया? लिस्टीरिया, ये क्या करवा रहा था, लिस्टीरियोसिस करवा रहा था। तो ये चारों क्या है, चारों बैक्टीरिया है। और पीछे मैंने लिखाया था ये चारों इनसे होने वाले रोग थे, वो मैंने पीछे लिखाए थे आपको। तो ये चारों कब करवाएंगे, ये थर्ड ट्राइमेस्टर में करवाएंगे। तो इनको आपने अगर वहां याद कर लिया ना बेटा, तो इनको यहाँ याद करने की जरूरत पड़ेगी नहीं आपको। ऐसे नहीं है कि उधर भी रट्टे मार रहे हो इधर भी रट्टे मार रहे हो, ऐसा नहीं करना अपने को। अगर वहां अपन ने पढ़ लिया तो ये चारों क्या है, जीवाणुजनित होने वाले रोग हैं, ये थर्ड ट्राइमेस्टर में करवाते हैं, उन्हीं के नाम दोबारा लिखे हुए हैं। ये माइकोबैक्टीरियम कंफ्यूज मत होना बेटा, वहां ट्यूबरक्लोसिस लिखा है ना, तो ट्यूबरक्लोसिस जो टीबी है वो इसी के कारण होती है, माइकोबैक्टीरियम की वजह से, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना। और आखिरी जो बच गया वो है आईबीआर। ये भाई साहब ऐसे हैं, ये कभी भी करवा देते हैं। इनका तो जब ये इन्होंने इन्फेक्शन कर दिया ना, बाकियों के लिए तो अपन कह सकते हैं कि ये इसी टाइम करवाएंगे, इसके अलावा नहीं करवाएंगे। लेकिन ये आईबीआर भाई साहब ये तो बड़े डेंजर है, इनकी तो मन के मालिक है ये। ये तो चाहे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में इन्फेक्शन हो गया तो भी करवा देंगे अबॉर्शन, सेकंड में हो गया तो भी अबॉर्शन करवा देंगे, अरे बेटा थर्ड में हो गया ना तो थर्ड में भी क्या करवा देंगे, ये अबॉर्शन करवा देंगे। तो ये सभी ट्राइमेस्टरों में अगर आईबीआर के लिए आ जाए तो ये कभी भी करवा सकते हैं भाई, सभी ट्राइमेस्टरों में, ठीक है। अगर आईबीआर का इन्फेक्शन हो गया ना तो फिर ये सोचता नहीं कि कौन सा ट्राइमेस्टर चल रहा है, ये तो जब हो गया तभी अबॉर्शन करवा दिया। तो ये क्या हो गया बेटा, ये गर्भपात पूरा हो गया। अबॉर्शन किस किस कारक की वजह से होता है, कौन सा मुख्य रूप से कारक किस जानवर के लिए अंदर जिम्मेदार है, ठीक है, और गर्भपात का समय, कौन कौन सा कारक कब कब गर्भपात करवाएगा, ये सारी चीजें आपको इसमें लिखवा दी हैं, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट थी मैंने आपको बताया है। तो बेटा क्वेश्चन गलत करना ही नहीं है इसमें से, ठीक है, गुंजाइश ही नहीं है क्वेश्चन गलत करने की भाई। तो आज की क्लास अपन यहीं खत्म करते हैं, आगे क्लास फिर आपके लिए आगे वाली क्लास में लेके आएंगे। धन्यवाद, सत श्री अकाल, राम राम भाई।